हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश और आप सभी का फिर से मेरे एक वीडियो पे स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप एक एयरटेल रिटेलर हो और आप यहाँ पे एयरटेल का नया सिम चालू करते हो, नया 4G handset या फिर यहाँ पर पुराना 4G handset के लिए आप यहाँ पे नया सिम चालू करते हो और यहाँ पर सिम चालू करते वक्त अगर आप यहाँ पे एफआर यूज़ करते हो 219 का, दो सौ उनचास का, दो सौ संतानवे का या फिर आप यहाँ पे 399 का, तो यहाँ पर जो है आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है एयरटेल कंपनी की ओर से। यहाँ पर जो है इन एफआर में अब आपको लागत बहुत ही ज़्यादा कम पड़ेगा और यहाँ पर आपको कमीशन बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर कौन सा एफआर पे कितना का यहाँ पर आपको लागत पड़ेगा और कितना का यहाँ पर आपको जो है कमीशन यानी कि आपको यहाँ पर बेनिफिट देखने को मिलेगा, वो मैं आपको आज के स्टूडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, साथ ही साथ हेल्पफुल और नॉलेजफुल भी होने वाला है। तो वीडियो पे बने रहना और वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव टेलीकॉम से जुड़ी नॉलेजफुल वीडियो देखना पसंद करते हो तो आप हमारे चैनल को बिल्कुल ही फ्री में सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर प्रेस कर देना ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल पाए और आप इसी तरीके का इन्फॉर्मेटिव टेलीकॉम से जुड़ी नॉलेजफुल वीडियो यहाँ पर रोजाना देख पाओ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पे एयरटेल का नया सिम चालू करते हो, सिम चालू करते वक्त अगर आप इनमें से कोई भी एफआर को करते हो तो यहाँ पर जो है अब आपको यहाँ पर लागत पड़ेगा कम और यहाँ पर कमीशन मिलेगा ज़्यादा। तो कौन सा एफआर पे आपको यहाँ पर कितना का लागत पड़ेगा और कितना का यहाँ पर कमीशन देखने को मिलेगा, तो चलिए यहाँ पर हम आपको वन बाय वन करके सारा कमीशन एफआर के बारे में यहाँ पर डिटेल से बताते हैं कि कौन सा एफआर आपको करना चाहिए और कौन सा एफआर आपको नहीं करना चाहिए, कौन सा एफआर करने में आपको ज़्यादा बेनिफिट है और कौन सा एफआर करने में आपको यहाँ पर कम बेनिफिट यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो चलिए यहाँ पर वन बाय वन करके यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं 219 एफआर का। अगर आप यहाँ पे एयरटेल का नया सिम चालू करते हो 4G handset के लिए अगर आप यहाँ पे नया सिम चालू करते हो, यहाँ पर 219 का एफआर अगर आप करते हो तो यहाँ पर आपको कितने का OTF commission देखने को मिलेगा, कितना का आपको यहाँ पर रिचार्ज कमीशन देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो है टोटली कमीशन यहाँ पर आपको कितने देखने को मिलेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो है यहाँ पर हम आपको फुल डिटेल के साथ इस एफआर के बारे में बताते हैं। अगर आप यहाँ पर 219 का एफआर करते हो तो यहाँ पर जो आपको OTF आएगा वो यहाँ पर बिल्कुल ही जीरो आएगा, यहाँ पर आपको कोई भी OTF commission देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर जो कमीशन आएगा यानी कि जो तीन परसेंट जो रिचार्ज मार्जिन कमीशन होता है वो यहाँ पर आपको आ जाएगा सात रुपये का। आपको एफआर करने वक्त आपको जो है सात रुपये का कमीशन आ जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर जो आपको बैक कमीशन आएगा यानी कि आपका जब आपने सिम चालू किया तो उसके बाद आपको जो है कस्टमर टेली वेरीफाई करता है, उसके ठीक तीन दिन बाद आपको ये बैक कमीशन देखने को मिलेगा।
और ये जो बैक कमीशन आएगा, अगर आप जो है दिन भर में अगर एक सिम आपने चालू किया है फोर जी हैंडसेट के लिए और आपने अगर ये एफआर कर दिया है तो आपको एक सिम चालू करने का यहाँ पे जो बैक कमीशन आएगा वो यहाँ पर आएगा पचास रुपये का। अगर आप यहाँ पे दो सिम चालू कर देते हो दिन भर में, अगर आप दो फोर जी हैंडसेट में दो सिम कार्ड चालू करते हो तो यहाँ पर जो कमीशन आएगा वो सौ रुपया का आएगा। यानी कि अगर आप दो सौ उन्नीस का एफआर करोगे तो सौ रुपया का यहाँ पर कमीशन आएगा। दो यहाँ पर एक्टिवेशन करने का फोर जी हैंडसेट पे अगर आप यहाँ पे एक्टिवेशन करोगे तभी आपको ये कमीशन देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो आपका लैंडिंग पड़ेगा, यानी कि आपका जो लागत पड़ेगा वो यहाँ पर पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे एक सिम कार्ड चालू करते हो तो इसका लागत पड़ेगा आपको 219 का एक सौ उनहत्तर रुपया। और अगर आप यहाँ पे दो सिम कार्ड चालू करते हो, दो में एफआर करते हो तो यहाँ पर जो आपका लैंडिंग पड़ेगा वो यहाँ पर पड़ेगा एक सौ उन्नीस रुपया का। तो चलिए यहाँ पर जो दूसरा नंबर पर जो एफआर निकल कर आता है दो सौ उनचास का। अगर आप यहाँ पे फोर जी हैंडसेट पे दो सौ उनचास का अगर आप एफआर करते हो और यहाँ पर सिम चालू करते वक्त अगर आपने दो सौ उनचास का एफआर किया तो यहाँ पर जो आपको कमीशन आएगा, अगर आप यहाँ पे एक नंबर करते हो फोर जी हैंडसेट का, अगर आप एक सिम कार्ड चालू करते हो दिन भर में तो यहाँ पर जो आपको कमीशन आएगा वो यहाँ पर आपको OTF commission तो यहाँ पर जीरो आएगा। लेकिन यहाँ पर जो रिचार्ज मार्जिन कमीशन आता है वो यहाँ पर आएगा तीन परसेंट के हिसाब से यहाँ पर सात रुपया। और उसके अलावा जो यहाँ पर बैक OTF यहाँ पर कमीशन आता है जो तीन दिन बाद आएगा वो यहाँ पर आएगा। अगर आप एक नंबर करोगे तो अस्सी रुपया और अगर आप यहाँ पर दो नंबर करते हो तो एक सौ तीस रुपया। और इस एफआर का जो लागत पड़ेगा दो सौ उनचास एफ आर का वो यहाँ पर पड़ेगा। अगर आप एक नंबर करते हो तो यहाँ पर आपको एक सौ उनहत्तर रुपया, अगर आप यहाँ पे दो कर देते हो तो यहाँ पर आपको एक सौ उन्नीस रुपया इस एफआर का यहाँ पर लैंडिंग पड़ने वाला है। फ्रेंड्स यहाँ पर जो तीसरे नंबर पर जो एफआर निकल कर आता है वो यहाँ पर दो सौ संतानवे रुपया का। अगर आप यहाँ पे नया सिम फोर जी हैंडसेट पे अगर आप चालू करते हो और अगर आप ये एफआर को करते हो दो सौ संतानवे रुपया का, तो इस एफआर में जो आपको OTF आएगा वो आएगा यहाँ पर आपको पचास रुपया का। और उसके अलावा यहाँ पर जो तीन परसेंट जो रिचार्ज मार्जिन कमीशन होता है वो यहाँ पर आपको आ जाएगा नौ रुपये का। और उसके अलावा यानी कि आपको जो बैक पे आउट आता है, जो तीन दिन बाद जो बैक पे आउट आएगा वो यहाँ पर आएगा पचास रुपये का। और यहाँ पर अगर आप एक नंबर करते हो तो यहाँ पर आपको पचास रुपया का आएगा। अगर आप दिन भर में अगर दो नंबर करते हो तो यहाँ पर जो आपको बैक पे आउट आएगा वो यहाँ पर आएगा सौ रुपये का। और इस एफ आर को जो लैंडिंग पड़ेगा, यहाँ पर जो लागत पड़ेगा, अगर आप यहाँ पे एक सिम कार्ड चालू करते हो दिन भर में तो यहाँ पर आपको इस एफ आर का लागत पड़ेगा एक सौ संतानवे रुपया। अगर आप यहाँ पे दो सिम कार्ड चालू करते हो दिन भर में तो इस एफआर का लागत पड़ेगा आपको एक सौ सैंतालीस रुपया। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट एफआर निकल कर आता है, जो चौथे नंबर का जो एफआर निकल कर आता है वो यहाँ पर तीन सौ निन्यानवे का। अगर आप यहाँ पे सिम चालू करते वक्त यानी कि फोर जी हैंडसेट पे सिम चालू करते वक्त अगर आप ये एफआर को करते हो तीन सौ निन्यानवे का, तो इस एफआर में आपको कितने का कमीशन देखने को मिलेगा, तो चलिए यहाँ पर हम बताते हैं। अगर आपको यहाँ पर ये एफआर को करते हो तीन सौ निन्यानवे का नया सिम चालू करते वक्त फोर जी हैंडसेट पे, तो यहाँ पर आपको जो एफआर OTF commission आएगा वो यहाँ पर आएगा बिल्कुल ही जीरो रुपया, इस पर कोई भी कमीशन देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर जो तीन परसेंट जो रिचार्ज मार्जिन कमीशन होता है वो यहाँ पर आ जाएगा आपको बारह रुपये का। उसके अलावा यहाँ पर जो तीन दिन के बाद जो बैक पे आउट आता है, एफआर करने का जो बैक पे आउट आता है वो यहाँ पर आएगा। अगर आप दिन भर में अगर एक सिम कार्ड चालू करते हो तो पचास रुपये का, अगर आप यहाँ पे दिन भर में दो सिम कार्ड चालू करते हो तो यहाँ पर आपको आ जाएगा सौ रुपये का। और इस एफआर को जो लागत पड़ेगा, अगर आप यहाँ पे एक सिम कार्ड चालू करते हो दिन भर में तो यहाँ पे तीन सौ उनचास रुपया इस एफआर का लागत पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे दो सिम कार्ड चालू करते हो तो यहाँ पे इस एफआर का जो लागत पड़ेगा वो दो सौ निन्यानवे रुपया। तो फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से जो है आप इन एफआर को यूज़ कर सकते हो नया सिम फोर जी हैंडसेट पे चालू करते वक्त, और आपको जो है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जो है कम लागत में ज़्यादा बेनिफिट यानी कि ज़्यादा कमीशन देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो के जरिए फ्रेंड्स मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला था। तो आपको वीडियो कैसा लगा है आप हमें comment करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो इस वीडियो को कभी कभी लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और रिटेलर भाई के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया और आप इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव टेलीकॉम से जुड़ी नॉलेजफुल वीडियो देखना पसंद करते हो तो आप हमारे चैनल को बिल्कुल ही फ्री में सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर प्रेस कर देना ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल पाए और आप इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव टेलीकॉम से जुड़ी नॉलेजफुल वीडियो यहाँ पर रोजाना देख पाओ। साथ ही साथ फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पे कस्टमर रिलेटेड वीडियो देखना पसंद करते हो तो उसके लिए मैंने एक अलग से चैनल ओपन कर रखा है, उस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, तो आप उस चैनल को यहाँ पे लाइक फॉलो सब्सक्राइब कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए वीडियो इतना ही, फिर मिलता है किसी नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और जय हिंद।